चलिए बच्चों देखिए आज शुरू करते हैं एक नया चैप्टर जिसका नाम है प्रोबेबिलिटी। ठीक है, प्रोबेबिलिटी मतलब प्रायिकता, हिंदी में इसे हम प्रायिकता कहते हैं। और ये आपका टेंथ टेंथ मैथ का गणित का आपका आखिरी चैप्टर है, फोर्टीन चैप्टर। पहले एक चैप्टर फिफ्टीन हुआ करता था, जब से एक चैप्टर कम हुआ है आपके सिलेबस में, जो कि आपका कंस्ट्रक्शन हटा दिया गया है, तो ये चैप्टर नंबर हो गया फोर्टीन, एक चैप्टर नीचे आ गया है। ठीक है, तो अभी आपके पास टोटल चैप्टर कितने हैं, फोर्टीन है, जिसका ये आखिरी चैप्टर है प्रोबेबिलिटी। देखो प्रोबेबिलिटी क्या होती है, प्रायिकता। प्रायिकता को हिंदी में प्रायिकता कहते हैं, लेकिन अगर समझे कि प्रायिकता होती क्या है, ठीक है, एक छोटा सा इंट्रोडक्शन लेते हैं जिसके बारे में हम जानेंगे कि प्रायिकता क्या होती है, और इसके बारे में जानने के बाद इसके फॉर्मूला को समझेंगे, क्या फॉर्मूला इसमें हम यूज़ करने वाले हैं, और कुछ चीज़ें जो मोस्ट इम्पोर्टेंट या महत्वपूर्ण है इस चैप्टर के लिए उनको जानेंगे, उनके बारे में सीखेंगे। ठीक है, एक्सरसाइज से पहले तो इंट्रोडक्शन बहुत मोस्ट इंपोर्टेंट है, इसको बिल्कुल भी स्किप ना करें। हर चैप्टर का एक इंट्रोडक्शन वीडियो मिलेगा आपको एप्लीकेशन में, यूट्यूब चैनल पे, इसको बिल्कुल भी मिस ना करें, ताकि आपका जो बेसिक है वो इसी से क्लियर होगा। आपका जो बेसिक कॉन्सेप्ट है वो सारा का सारा कॉन्सेप्ट इसी से क्लियर होगा। ठीक है, तो बात करते हैं प्रोबेबिलिटी की। प्रोबेबिलिटी होती है आपकी किसी भी घटना के घटने की, ठीक है, किसी भी घटना के घटने की संभावना, यानी संभावना को हम प्रायिकता कहते हैं। जैसे कि बच्चे, आप सुना होगा, बच्चे कहते हैं देखो आज मौसम बहुत खराब है, आज हो सकता है बारिश हो जाए। ठीक है, क्या बोला उन्हें, हो सकता है। तो जब ये हो सकता है that means कि संभावना यहाँ पे ऐड हो गई। तो ये संभावना जब ऐड होती है तो इसे क्या कहते हैं हम, प्रायिकता कहते हैं, यानी कि प्रोबेबिलिटी कहते हैं। It means कि जैसे कि अगर हम बात करें कि भाई ऐसा है कि देखो हमारा दोस्त आज स्कूल आ भी सकता है और नहीं भी, ठीक है, तो आप कहते हो ना फिफ्टी परसेंट चांस है उसके आने के, ठीक है, फिफ्टी परसेंट चांस है भाई आएगा वो। तो फिफ्टी परसेंट चांस आपने कैसे कहा, कैसे कहा कि उसने बोला था कि देख भाई ऐसा है कि मुझे टाइम लगा तो मैं आऊँगा, अदरवाइज नहीं आऊँगा, लेकिन मैं पूरी पूरी कोशिश फिर भी करूँगा। ठीक है, वो भी कह देता है कि फिफ्टी परसेंट चांस है, समझ ले कि मैं आ जाऊँगा, या वो कहता है कि नाइन्टी परसेंट श्योर हूँ मैं आऊँगा, बट दस परसेंट मैं नहीं कह सकता। तो ये जो परसेंटेज की बात हो रही है और ये आने ना आने की बात हो रही है, संभावना की बात हो रही है, इसी को हम प्रायिकता कहते हैं। ठीक है, ये आपने जान नॉर्मल लैंग्वेज में या फिर आपकी दिनचर्या में, लाइफ में जरूर सुना होगा कभी ना कभी। ठीक है, डेफिनेटली सुना होगा, मम्मी से भी सुना होगा, या आपने मम्मी से भी कहा होगा कि बच्चों मम्मी कि आज मैं खाना देखूं, हो सकता है मैं ना खाऊं, आज मैं लेट आऊँगा घर पे, तो मैं हो सकता है कि खाना ना आऊं, ना खाऊं। ठीक है, हो सकता है, that means you also add the probability word. ठीक है, आपने भी ऐड कर दिया प्रोबेबिलिटी वर्ड। तो अब बात करते हैं प्रोबेबिलिटी, इंट्रोडक्शन तो मिल गया आपको। ठीक है, तो प्रोबेबिलिटी क्या बोला हमने, क्या होती है? किसी घटना के घटने की संभावना को हम प्रोबेबिलिटी कहते हैं, ठीक है। ये बात हो गई हिंदी में। अब देखो, the probability can be defined as the ratio of the number of favourable outcome to the total number of outcome of any given event. किसी भी गिवन इवेंट के घटने की संभावना, यानी नंबर ऑफ फेवरेबल, देखो क्या है, the probability can be defined, हम डिफाइन कर सकते हैं प्रोबेबिलिटी को in the ratio form, ratio में, ठीक है। कैसे? Number of favourable outcomes to the total number of outcomes of any event. किसी इवेंट के घटने की संभावना, एक फेवरेबल आउटकम और एक टोटल आउटकम, ठीक है, फेवरेबल आउटकम और टोटल आउटकम। जैसे कहें अगर हम बात करें कि आपने दस लोग, दस बच्चों की पार्टी ऑर्गेनाइज करी, आपने क्या किया, दस बच्चों की पार्टी ऑर्गेनाइज करी, तो टोटल बच्चे कितने हो गए, दस। अब मान लीजिए उसमें से चार आते हैं, ठीक है, या चार आ, चार के आने की संभावना है, ठीक है। तो प्रोबेबिलिटी आपने, मैंने कहा कि भाई चार बच्चे आने की प्रोबेबिलिटी बताई, तो चार बच्चे क्या हो गए आपके, वो चार बच्चे फेवरेबल आउटकम हो गए, वो क्या हो गए आपके, फेवरेबल आउटकम हो गए। That means four upon ten, four upon ten आप लिखेंगे तो वो आपकी प्रोबेबिलिटी हो जाएगी। क्या हो जाएगी, फोर अपॉन टेन। जो फेवरेबल आउटकम जो आपने चूज किए, तो दो से काट देंगे, दो से काट देंगे, that means कि टू अपॉन फाइव हो गई, टू अपॉन फाइव वो प्रोबेबिलिटी हो गई। तो वही बात कर रहा है कि हम उसको रिप्रेजेंट कर सकते हैं किसमें, रेशियो की फॉर्म में, ठीक है, किससे, फेवरेबल आउटकम से, किससे, फेवरेबल आउटकम से और टोटल नंबर ऑफ आउटकम से, ठीक है, किसी भी इवेंट की, किसी इवेंट की। The number of favourable outcome can be express by X, और जो नंबर ऑफ फेवरेबल आउटकम है उनको हम एक्स से रिप्रेजेंट कर सकते हैं, ठीक है। And an experiment can be express an N, और एक्सपेरिमेंट को क्या कर सकते हैं, एन से रिप्रेजेंट कर सकते हैं, express as the total number of outcomes, जिसको हम टोटल नंबर ऑफ आउटकम भी कहेंगे, ठीक है। तो probability of an E of any given event, that means इसको हम लिख सकते हैं probability of any given E event, जहाँ पे ई क्या है, वो इवेंट जो घटना जो घट रही है, ठीक है, बराबर किसके, फेवरेबल आउटकम के, favourable outcome upon total outcome, और इसको हम एक्स से रिप्रेजेंट कर सकते हैं, इसको एन से। तो इस तरीके से हम लिख सकते हैं, कोई इश्यू नहीं है, क्योंकि बार बार बड़ा बड़ा लिखने से अच्छा है हम एक बार छोटे से लिख लें और समझ लें, ठीक है। समझ में आ गई बात। चलो अब अब स्टार्ट करते हैं कुछ इंट्रोडक्शन, यानी कि एग्जाम्पल लेके समझते हैं, ठीक है। एग्जाम्पल लेके समझते हैं। देखो सबको दिखाई दे रहा होगा ये दस रुपए का कॉइन है, है ना। सबको दिखाई दे रहा होगा ये दस रुपए का कॉइन है, और सबको ये भी दिख रहा होगा एक इसका उल्टा फेस है, एक सीधा फेस है। इसी के दो फेस है और एक फेस को क्या कहते हैं, एक को हम टेल कहते हैं और एक को हेड कहते हैं, है ना। एक को टेल कहते हैं और एक को हेड कहते हैं। तो टेल है, एक हेड है। एक कॉइन के अंदर दो ही पार्ट हो सकते हैं, एक टेल और दूसरा हेड, है ना। अब मुझे बताइए कि अगर किसी एक कॉइन को उछाला जाए, अगर किसी एक कॉइन को उछाला जाए तो क्या आएगा? हेड आएगा कि टेल आएगा? क्या आएगा बताओ। आप कहोगे सर हेड भी आ सकता है, टेल भी आ सकता है, है ना। आप कहेंगे कि हेड भी आ सकता है सर और टेल भी आ सकता है। ऐसा श्योर नहीं है कि क्या आएगा, कोई नहीं जानता, ये इनप्रिडिक्टेबल है। ये क्या है? ये अनप्रिडिक्टेबल है, कोई भी नहीं जानता, बट हम चूज करते हैं। तो दैट मीन्स कि 50% चांस है हमारे हेड आने के और 50% चांस है हमारे टेल आने के, है ना। 50% चांस है हमारे हेड के और 50% चांस है टेल के। अब 50% चांस को हम 50 को कैसे लिख सकते हैं? अगर रेशियो के फॉर्म में लिखें, अपॉन की फॉर्म में लिखें तो ठीक है, कैसे लिखेंगे? 50 अपॉन हंड्रेड। इसको भी लिख सकते हैं 50 अपॉन हंड्रेड। अब इनको अगर हम काट दिया जाए 51 टाइम 52 टाइम, 51 टाइम 52 टाइम, है ना, तो क्या आ गया बेटा? ये हमारा निकल के आ गया वन अपॉन टू और ये भी निकल के आ गया वन अपॉन टू। ठीक है, क्या निकल के आ गया? One upon two, one upon two. That means कि अगर कोई कॉइन टॉस किया जाए तो उसके प्रोबेबिलिटी ऑफ हेड आने की, सॉरी यहाँ पे है टेल, तो प्रोबेबिलिटी ऑफ टेल आने की प्रोबेबिलिटी जो होगी वो क्या होगी? वन बाई टू होगी। और प्रोबेबिलिटी ऑफ हेड आने की जो प्रोबेबिलिटी होगी वो क्या होगी? वन बाई टू होगी। दैट मीन्स दोनों की प्रोबेबिलिटी क्या निकल के आई? One by two, one by two. जब एक कॉइन टॉस किया, जब सिंगल कॉइन टॉस किया तो दोनों की प्रोबेबिलिटी क्या आई? One by two, one by two. क्या आप इसे प्रोबेबिलिटी ऑफ टेल को मैं क्या लिख सकता हूँ? Probability of not head, not head, not head का मतलब हो गया हेड ना आने की प्रायिकता। भाई देखो क्वेश्चन में इस तरीके से पूछा जाता है कि अगर एक कॉइन उछाले तो हमें बताइए प्रोबेबिलिटी हेड ना आने की प्रोबेबिलिटी बताइए। ठीक है, प्रोबेबिलिटी ऑफ नॉट हेड, तो प्रोबेबिलिटी ऑफ नॉट हेड मतलब हेड ना आने की, तो हेड नहीं आएगा तो क्या आएगा? टेल आएगा। क्लियर है ना बात? जब हेड नहीं, भाई सिक्के के दो ही पहलू हैं, या तो हेड या फिर टेल, और हेड नहीं आया तो क्या आएगा? टेल आएगा। तो टेल को हम क्या लिख सकते हैं? नॉट हेड भी लिख सकते हैं। ठीक है, और ये तो ये है ही। दैट मीन्स इससे क्या समझ आया हमें कि probability of not head plus probability of head को अगर जोड़ दिया जाए तो क्या मिलेगा? अगर हम इन दोनों को जोड़ दें तो ये देखो वन अपॉइंट टू और ये भी क्या है one upon two, that means is equal to one. तो इससे हमें ये समझ आया कि किसी भी घटना की प्रायिकताओं के रिजल्टों को, जो भी रिजल्ट आ रहे हैं, अगर उन सभी रिजल्टों को जोड़ दिया जाए तो वो हमारी प्रायिकता एक हो जाती है। क्या हो जाती है? एक। उसकी प्रोबेबिलिटी क्या हो जाती है बच्चे? एक हो जाती है प्रोबेबिलिटी। तो that means the probability of not head and the probability of head is equal to one. ठीक है, तो ये एक स्टेटमेंट है जो निकल के आया है, इसे आप याद रखेंगे, इसे आप याद रखेंगे और ये स्टेटमेंट बहुत जगह हमारे क्वेश्चन में यूज होगा, है ना, बहुत सारे क्वेश्चन में यूज होगा ये स्टेटमेंट। अगर आपसे कही जाए बात कि प्रोबेबिलिटी ऑफ हेड आपको दे रखी है तो probability of not head find करो, तो प्रोबेबिलिटी ऑफ हेड दे रखी है वन बाई टू, तो probability of head not head बताइए, नॉट हेड बताइए तो क्या होगी। तो आप सिंपली क्या करेंगे, प्रोबेबिलिटी ऑफ नॉट हेड जब निकालेंगे तो उसे सिंपल सिंपली वन में से माइनस कर देंगे प्रोबेबिलिटी ऑफ नॉट हेड की, तो दो माइनस एक बटा दो, तो एक बटा दो, ये भी क्या निकल गई एक बटा दो, वन बाई टू, है ना, आ गई ना। तो इस तरीके से हम बहुत सारी प्रोबेबिलिटी कैलकुलेट करेंगे जब हम सीखेंगे। तो आपने ये देखा कि एक कॉइन टॉस करने पे दो ही चीज़ें मिलती हैं हमें, एक हेड मिलता है और एक टेल मिलता है। देखो हम हेड को रिप्रेजेंट करेंगे एच से और टेल को रिप्रेजेंट करेंगे हम टी से। कोई डाउट नहीं है ना किसी बच्चे को भी, कोई भी डाउट? इसको किससे करेंगे हम, हेड, और इसको टेल से, है ना, हेड से और टेल से डिनोट करेंगे। अब देखो बराबर में एक लाइन लिखी हुई है, इस लाइन को जरा पढ़ो और समझो ध्यान से, है ना। मतलब ये याद रखने वाली बातें हैं, जो एक दो पॉइंट है जो अच्छे लगते हैं मैं नोट डाउन कर देता हूं ताकि आपको कुछ एक्स्ट्रा नॉलेज भी हम दे सकें। When we speak of a coin, जब भी हम एक सिक्के की बात करते हैं, we assumed it to be fair, और वो क्या है, एक सही निश्चय, एक सही निर्णय होता है, ठीक है। That is, it is symmetrically so, it is, it is symmetrically so that there is no reason for it to come down more often on one side than the other.
ये बिल्कुल सिमेट्रिक का होता है एक दूसरे के। सिक्के को अगर देखोगे आगे पीछे से, ठीक है, कैसा होता है, सिमेट्रिक होता है, एकदम सिमेट्रिक। दैट मीन्स कि उसका कोई एक फेस ऐसा नहीं है कि ज़्यादा आए दूसरे फेस से। यानी अगर 10 बार सिक्का उछालो तो ऐसा नहीं हो सकता कि 8 बार आपका हेड आए और सिर्फ 2 ही बार टेल आए। या मतलब कहने का तात्पर्य ये है कि हेड का सिक्का मतलब साइड जो है कोई भारी है या हल्की है जिस वजह से वो ऊपर आता है, ठीक है, ऐसा नहीं कह सकते। दोनों ही क्या है हमारे लिए फेस सिमेट्रिक फेस है, तो एक ज़्यादा एक कम नहीं आ सकता, है ना। तो we call this property of the coin as being unbiased. तो इस प्रॉपर्टी को, कॉइन के इस प्रॉपर्टी, दैट मीन्स कि इस गुण को, इस प्रॉपर्टी, इस कॉइन के इस गुण को हम क्या कहते हैं, अनबाइस्ड कहते हैं। अनबाइस्ड मतलब एक आ, कह सकते हो अनप्रिडिक्टेबल, अनप्रिडिक्टेबल, ठीक है, अनिश्चित, मतलब हमें नहीं पता कि क्या आएगा, एकदम फेयर डिसीजन होता है। एकदम फेयर डिसीजन लेने के लिए हम कॉइन का यूज करते हैं। By the phrase random toss, किससे, इस रैंडम टॉस से। रैंडम टॉस मतलब क्या होता है, यदृच्छ है, एक कॉइन टॉस किया जाए, मतलब रैंडमली एक कॉइन टॉस करते हैं। We mean that the coin is all allowed to fall freely without any bias और इंटरफेरेंस, ठीक है, कि हम जब टॉस उछालते हैं तो वो हमें बिना फ्रीली एकदम क्या कहता है, एकदम बाइस डिसीजन देता है, बिना किसी के इंटरफेरेंस के, यानी कि कोई उसमें हाथ नहीं लगाता, कोई उसमें अपना हाथ नहीं जोखिम करता है, वो एकदम सही निश्चय निर्णय लेने के लिए हम टॉस का इस्तेमाल करते हैं। देखा होगा आपने, क्रिकेट मैच होता है, फुटबॉल मैच होता है, कोई भी मैच होता है, नॉर्मली हम कॉइन को टॉस करते हैं और जीतने वाली टीम को खेलने देते हैं, या चूज, उसका चूज होता है कि वो बैट करे या बॉल करे, उसका डिसीजन होता है। लेकिन we will toss a coin, ठीक है। तो कॉइन बहुत महत्वपूर्ण है, ठीक है। और ये क्वेश्चन भी है एक एग्जाम में आपके, या फिर एक कहीं पे मैंने पढ़ा है, आ सकता है आपके एक्सरसाइज में भी होगा कि अगर किसी कॉइन, मतलब बेसिकली मैच में, क्रिकेट मैच में जो प्रोबेबिलिटी मतलब प्रायिकता, यानी टीम के जीतने की प्रायिकता को जब चूज किया जाता है तो वहाँ पे कॉइन का ही इस्तेमाल क्यों होता है? रीज़न इज दैट कि वो अनप्रिडिक्टेबल हमारा रिजल्ट है, अनप्रिडिक्टेबल, उसे कोई प्रिडिक्ट नहीं कर सकता, ठीक है ना। चलो तो देखो, आपने जाना, एक बात और कॉइन के बारे में बताएं कि one coin, one coin toss, जब आप एक कॉइन टॉस करते हो तो आपके जो आउटकम होते हैं, ठीक है, number of, number of outcomes, नंबर ऑफ आउटकम्स क्या निकल के आते हैं? जब एक कॉइन उछालते हो तो हेड आता है या फिर टेल आता है। बात समझ आ रही है, क्लियर है ना? या तो हेड मिलता है या फिर टेल मिलता है। सेकंड पॉइंट, अगर दो कॉइन टॉस करें हम, ठीक है, दो कॉइन टॉस करें तो नंबर ऑफ आउटकम्स जो पॉसिबल आउटकम्स होंगे वो क्या होंगे? देखो, या तो हो सकता है दोनों कॉइन पे हमारा हेड हेड आ जाए, या हो सकता है दोनों कॉइन पे एक पे हेड एक पे टेल आए, या हो सकता है दूसरे पे हेड पहले, दूसरे वाले पे, पहले पे टेल और दूसरे पे हेड आए, या फिर दोनों पे टेल टेल आए। यही हमारे नंबर ऑफ पॉसिबल आउटकम्स बन सकते हैं अगर हम दो कॉइन्स को टॉस करते हैं तो। अगर हम तीन की बात करें, तीन कॉइन को, थ्री कॉइन्स को टॉस किया जाए तो, तो क्या हमारे आउटकम्स बनेंगे? देखो, या तो हो सकता है तीनों पे हमारा हेड आ जाए, या हो सकता है पहले दो पे हेड फिर टेल आए, या फिर हेड टेल हेड आए, या फिर टेल हेड हेड आए, है ना, या फिर टेल टेल हेड आए, या फिर टेल हेड टेल आए, या फिर टे, हेड टेल टेल आए, या फिर टेल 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 आए। समझ रहे हो? तो ये आठ आउटकम्स बनते हैं अगर आप तीन कॉइन्स को टॉस किया करते हो तो। ये आठ पॉसिबल आउटकम्स बनते हैं। ये मैंने इसलिए बताया क्योंकि अक्सर क्वेश्चन में ये मतलब कॉइन एक इंपॉर्टेंट रोल निभाता है। कॉइन से संबंधित क्वेश्चन आएँगे ही आएँगे, एक्सरसाइज में भी देखने को मिलेंगे और एग्जाम में भी देखने को मिलेंगे। ठीक है, तो कॉइन से संबंधित, तो एक कॉइन आएगा तो आप ध्यान रखेंगे कितने आउटकम बनेंगे, दो। दो कॉइन उछालेंगे तो कितने आउटकम बनेंगे, तीन। तीन कॉइन उछालेंगे तो कितने आउटकम बनेंगे हमारे, आठ, है ना। तो उनके फेज का इसको मतलब पावर कर दो, ठीक है, उसके फेज की, फेज कितने हैं हमारे, दो फेज हैं। दो फेज अगर दो बार उछालेंगे तो दो की पावर दो कर दो, तीन बार उछालेंगे दो की पावर तीन कर दो, उतने हमारे नंबर ऑफ पॉसिबल आउटकम्स बनेंगे। ठीक है, समझ आ गई बात? चलिए, बहुत अच्छी बात है। आगे समझते हैं हम। अब दूसरा इंपॉर्टेंट रोल निभाता है हमारा डाइस। क्या निभाता है? डाइस। देखो कितने कलरफुल प्यारे प्यारे डाइस हैं, बहुत अच्छे लग रहे हैं। और ये भी आपका एक इंपॉर्टेंट रोल है किसका, प्रोबेबिलिटी का। प्रोबेबिलिटी में डाइस का भी एक अपना बड़ा महत्वपूर्ण रोल है। दैट मीन्स कि इससे भी क्वेश्चन संबंधित क्रिएट होते हैं। ठीक है, डाइस से भी हमारे क्या होते हैं, क्वेश्चंस क्रिएट होते हैं। देखो डाइस को हम हिंदी में कहते हैं पासा, है ना। डाइस को हम क्या कहते हैं, पासा कहते हैं।
जिन बच्चों को नहीं पता हो इसलिए मैंने लिख दिया है, हिंदी में हम पासा कहते हैं, जिससे हम लूडो खेलते हैं। बेसिकली क्या खेलते हैं बच्चों? लूडो खेलते हैं ना इससे। तो अब देखो पासे की बात करते हैं। पासे की अब अगर हम बात करें तो इसमें देखोगे आप कितने फेस होते हैं, कितने इसके फेस होते हैं। एक दो तीन चार पाँच छः, छः फेस होते हैं। अधिकांश इस तरह का ही पासा यूज होता है हमारे पास, और भी आते हैं आजकल तिकोने वकोने टाइप के, ठीक है, बट हमने यही देखा है, इसी को हम खेलते आ रहे हैं और इसी से संबंधित हमारे एग्जाम में क्वेश्चन आएंगे, ठीक है, तो इसी को हम फॉलो करेंगे। तो when we toss, when we toss a dice, जब हम एक डाइस को टॉस करते हैं, the possible outcomes, the possible outcomes becomes, क्या आते हैं देखो, तो पॉसिबल आउटकम क्या आएंगे जब आप एक डाइस को उछालेंगे तो एक दो तीन चार पाँच छः, यही आ सकते हैं, ठीक है, क्लियर है ना। एक दो तीन चार पाँच छः, यही कॉइन हमारे आ सकते हैं। क्या डाइस को फेंकने पे जो आपके आउटकम्स निकल के आएंगे, या तो एक आ सकता है, या दो आ सकता है, या तीन आ सकता है, या फिर चार आ सकता है, या फिर पाँच, या फिर छः। छः से ज़्यादा क्या सात आ सकता है? नहीं। क्या जीरो आ सकता है? नहीं, बिल्कुल भी नहीं, है ना। तो बात बिल्कुल क्लियर है हमारी। That means कि कभी भी डाइस फेंकने पर हमें इनके अलावा कोई और नंबर नहीं मिलेगा, कोई भी और नंबर नहीं मिलेगा। तो when we toss a single a coin, when we toss a dice, देखो ये आ मतलब एक है, एक डाइस फेंका जाए, ठीक है। और when we toss two dice, अगर हम दो डाइस फेंके तो आउटकम क्या होंगे? अगर हम दो डाइस को फेंकें तो आउटकम क्या होंगे? देखो two dice thrown, two dice thrown, अगर दो डाइस फेंके तो क्या होगा? तो आउटकम क्या निकल के आएंगे बताइए, कितने होंगे नंबर ऑफ आउटकम हमारे पास? देखो फेस कितने हैं, छः। फेस अगर देखें हम कितने हैं, छः। एक बार फेंका छः की पावर एक, छः हो गए। दो बार फेंकेंगे छः की पावर दो, कितने हो गए, छत्तीस हो गए। तो छत्तीस आउटकम निकलेंगे। कितने निकलेंगे, छत्तीस आउटकम। अब देख के समझ रहे होगे आपकी छत्तीस आउटकम सर कैसे लिखेंगे, कैसे आएंगे ये, है ना। तो देखो कैसे लिखेंगे इनको, पहले समझो। देखो हो सकता है कि पहली बार में हमारे पास जो आउटकम आए, पहली बार में हमारे पास देखने को मिले वन कॉमा वन, ठीक है, क्या मिले? वन कॉमा वन मिले। हो सकता है कि दूसरी बार में वन कॉमा टू मिले, वन कॉमा थ्री मिले, वन कॉमा फोर मिले, वन कॉमा फाइव मिले, वन कॉमा सिक्स मिले, है ना, ऐसे मिल सकते हैं। और फिर उसके बाद अगर देखें हम तो two comma one, two comma two, two comma three, two comma four, two comma five, two comma six, ठीक है। फिर देखें जरा three comma one, three comma two, three comma four, three comma five, three comma three, ठीक है, three comma three, three comma four, three comma five, three comma six और four comma one, four comma two, four comma three, four comma four, four comma five और फोर कॉमा सिक्स, है ना। और देखो, और अगर देखो five comma one, five comma two, five comma three, five comma six, five comma four, five comma five और five comma six, six comma one, six comma two, six comma three, six comma four, six comma five, six comma six. ये ही हमारे टोटल आउटकम बनेंगे अगर आप चाहो तो चेक करो। यही हमारे टोटल आउटकम निकल के आएँगे अगर आप दो डाइस को फेंकोगे तो। इसके अलावा कोई और आउटकम नहीं निकलेगा। यानी कि हमारे टोटल नंबर ऑफ आउटकम्स कितने निकल के आए बेटा? छः गुणा छः, दैट मीन्स कि कितने हो गए? छत्तीस हो गए। छत्तीस आउटकम निकल के आएँगे, ठीक है। छत्तीस आउटकम वो कुछ इस प्रकार होंगे, ध्यान देख लो। अब इस पर आधारित एक दो क्वेश्चन थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं। यहाँ पे एक दो क्वेश्चन अगर हम डिस्कस करें, देखो हो सकता है, पहला पॉइंट देखो कि हो सकता है हमारे पास ये पूछा जाए प्रोबेबिलिटी, कि प्रोबेबिलिटी बताइए जिनके टॉप फेस पर, जिनके टॉप फेस पर हमारे अगर दो डाइस को फेंका जाए तो टॉप फेस हमारा काउंट होता है। भाई देखो एक डाइस फेंकेंगे तो हमेशा टॉप पे कोई एक नंबर आएगा, एक दो तीन चार पाँच छः में से, है ना। अगर दो फेंकेंगे तो दोनों में से क्या होगा, या तो एक दो तीन चार पाँच में से छः में से एक कोई एक नंबर आएगा, दूसरे पे भी एक, एक दो तीन चार पाँच छः में से कोई एक नंबर आएगा। मान लेते हैं कि पहले पे पाँच आया, दूसरे पे तीन आया, पहले पे पाँच आया, दूसरे पे तीन आया, तो दोनों का सम कितना हुआ? आठ। तो बताइए कि sum of top, the probability of sum of top side number will be eight, कि ऊपर आने वाले टॉप पे जो नंबर आने वाले हैं उनका सम क्या हो? एट हो। उसकी प्रायिकता बताइए क्या हो? एट हो। तो ये हमारा क्वेश्चन बनेगा। तो अब यहाँ पे ध्यान से देख के मुझे बताओ कि कैसे ऐसे इवेंट्स हैं, कैसे हमारे ऐसे पॉसिबल फेवरेबल आउटकम। अब देखो फेवरेबल आउटकम की बात करें इसके लिए, तो इसके लिए मेरे पास फॉर्मूला क्या हो गया? देखो फॉर्मूला मैंने बताया था, फॉर्मूला क्या होता है प्रोबेबिलिटी का, probability of an event equal to number of favourable outcome, number of favourable outcome upon total number of, total number of outcomes. ठीक है, number of favourable outcomes plus upon में टोटल नंबर ऑफ आउटकम्स। तो नंबर ऑफ फेवरेबल आउटकम क्या होंगे इसके लिए मुझे देख के बताओ, निकाल के बताओ जरा इसमें से, टेबल में से। तो नंबर ऑफ फेवरेबल आउटकम देखो, ध्यान दो, सबसे पहले ऊपर वाली लाइन में किसी भी एक लाइन में आपको ऐसा मिल रहा है कि दोनों का सम एट हो। देखो मैक्सिमम यहाँ पे मिल रहा है मुझे छः और एक सात होता है, यहाँ पे तीन है, चार है, पाँच है, छः है, छः है, सात है, आठ है। पहला यहाँ पे मिला मुझे, कहाँ पे मिला हमें दिख रहा है यहाँ पे पहला, पहला हमें दिख रहा है कि यहाँ पे हमारा एट बन रहा है, यहाँ पे हमारा एट बन रहा है। उसके बाद देखो कि यहाँ पे एट बन रहा है, उसके बाद देखो कि यहाँ पे एट बन रहा है, उसके बाद यहाँ एट बन रहा है, उसके बाद यहाँ एट बन रहा है। ठीक है, तो इस तरीके से हमारे पाँच स्थान ऐसे थे जहाँ पे दोनों टॉप के नंबर्स का सम जो है एट आ रहा है, दोनों के टॉप के नंबर्स का सम एट आ रहा है। तो चाहो तो इनको आप लिख सकते हैं, अदरवाइज हम क्या कहेंगे कि हमारे total number of favourable outcome कितने हो गए, पाँच हो गए, और टोटल नंबर ऑफ आउटकम कितने हैं, छत्तीस हैं। टोटल नंबर ऑफ आउटकम कितने हैं, छत्तीस हैं। तो प्रायिकता के अंदर आपने यही सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है, यही सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि आपने अगर प्रायिकता से आपने फेवरेबल आउटकम का फाइंड कर लिए, total number of outcome find कर लिए, क्वेश्चन खत्म। क्वेश्चन वहीं पे ढेर है, उसके बाद कुछ नहीं है क्वेश्चन में, सीधे नंबर लिख देंगे, आंसर आ जाएगा।
ठीक है, सीधे नंबर लिख देंगे और आंसर आपको मिल जाएगा। तो इतना इजी है प्रोबेबिलिटी, ठीक है, इतना इजी है प्रोबेबिलिटी। चलो अब इसका मैं एक सेकंड पॉइंट आपसे डिस्कस करता हूं कि सेकंड पॉइंट बताइए कि इसमें, इसमें प्रोबेबिलिटी बताइए कि टॉप के नंबर का सम थर्टीन आने की प्रोबेबिलिटी, टॉप नंबर पे थर्टीन आने की प्रोबेबिलिटी बताइए। Sum of top digit will be thirteen, क्या हो, थर्टीन हो, तो थर्टीन आने की प्रोबेबिलिटी बताइए। देखो इस पूरे के पूरे नंबर में जितने भी दो कॉइन आप दो आप पासे फेंको और कभी भी टॉप नंबर पे जो भी नंबर आएंगे थर्टीन कभी भी नहीं आएगा, थर्टीन कभी नहीं आएगा। देखो मैक्सिमम नंबर क्या है, छः, मैक्सिमम नंबर क्या है, छः, और छः और छः दोनों आए और दोनों आने पे भी आपको कितना मिला, बारह मिला। थर्टीन आएगा कभी नहीं आएगा। तो नंबर ऑफ फेवरेबल आउटकम क्या हुए, जीरो। टोटल नंबर क्या हुए, छत्तीस। प्रोबेबिलिटी क्या आ गई, जीरो। प्रोबेबिलिटी क्या आ गई बेटा, जीरो आ गई, है ना। तो इस तरीके के क्वेश्चन आपको दिखाई देंगे एग्जाम में, क्विज में और हमारी भी एक्सरसाइज में, ठीक है। बुक्स में भी ऐसे ही क्वेश्चन पुट अप होंगे। और एक दो क्वेश्चन हमने इस पर डिस्कस नहीं किए थे कॉइन पे। अगर मैं यहाँ एक दो पॉइंट डिस्कस कर लूँ कॉइन से कि मुझे बताइए, चलो बाद में करेंगे, आगे डिस्कस कर लेते हैं, पहले हम पढ़ लेते हैं, फिर कॉइन से मैं एक दो क्वेश्चन कराऊंगा, ठीक है, इसी में। चलो देखो ये समझ लिया आपने डाइस का, क्लियर हो गया सारा डाइस। अब डाइस से संबंधित कोई भी कैसी भी प्रोबेबिलिटी आ जाए, you will be, you will be fire, मतलब तुम उसे जला दोगे, मतलब खत्म कर दोगे, भाई हो जाएगा सर, कोई दिक्कत नहीं है ना, हो जाएगा, बिल्कुल हो जाएगा सर, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। चलो बहुत अच्छी बात है, मुझे यही उम्मीद थी तुम सबसे कि आप कर जाओगे, है ना। अब देखो, अब यहाँ पे कुछ नया दिख रहा है, ताश की गड्डी। क्या है बेटे, ताश की गड्डी, deck of cards. Deck of cards हमारा अगला टॉपिक। प्रोबेबिलिटी के अंदर ये भी एक इंपॉर्टेंट पार्ट है, डेक ऑफ कार्ड्स, ताश की गड्डियां, ताश की गड्डी, ताश की गड्डी में से क्वेश्चन आता ही आता है। एक कॉइन, दूसरा हमारा पासा मतलब कि डाइस, और तीसरा हमारा डेक ऑफ कार्ड्स। इसको समझाना इसलिए जरूरी है कि इसके अंदर मैक्सिमम अधिकांश बच्चे कंफ्यूज रहते हैं इसके ग्रुप ग्रुपाइजेशन से, मतलब कि ये कार्ड्स किस तरीके से डिस्ट्रीब्यूशन होते हैं, ठीक है। क्योंकि अगर आपको डिस्ट्रीब्यूशन समझ नहीं आया या किसी कार्ड का आपको पहचान नहीं पाए तो आप डेफिनेटली गलती कर देंगे, आप प्रोबेबिलिटी नहीं निकाल पाएंगे, ठीक है। सबसे बड़ा ग्रुप हमारा इसमें डेक ऑफ कार्ड्स का ही है, और डेक ऑफ कार्ड्स का जो डिस्ट्रीब्यूशन है उसको जानना और समझना बहुत जरूरी है। उसको अगर आपने समझ लिया अच्छे से, that means you will be fired, मतलब तुम उसे जला दोगे, खाक कर दोगे, मतलब मजा कर दोगे एकदम, क्वेश्चन को ना एकदम लगाया होगे, ठीक है, मेरी जरूरत ही नहीं पड़ेगी आपको। तो देखो समझते हैं, आपने ताश की गड्डी कभी ना कभी तो देखी होगी, है ना, खेले हो या नहीं खेले हो, डेफिनेटली खेले तो नहीं होगे, अदरवाइज मम्मी आपको मार मार के बस लाल कर देगी कि अच्छा ताश खेलोगे तुम इस उम्र में, हाँ अब इस उम्र में तुम ताश खेलोगे, अभी से जुआ खेलना है तुम्हें, नहीं जुआ नहीं खेलना है, बोलना मम्मी ये मेरा मैथ में क्वेश्चन है, तब भी पिटाई लगेगी। अच्छा अब ये अब मुझे सिखाओगे कि मैथ में ताश की गड्डी भी आती है, हैं? तो दिखा देना भाई बुक खोल के कि देखो मम्मी देखो यहाँ पे ये दिया है, इसलिए मैं पढ़ रहा हूँ, है ना, इसलिए मैं इसको पढ़ रहा हूँ, नहीं तो मुझे कोई ज़रूरत नहीं थी, ठीक है, इसलिए मैं लेके आया हूँ। पर लेके ही आना है, खेलना नहीं है, ठीक है, खेलना नहीं है, बस समझना है। तो देखो वैसे उसको लेके आने की भी ज़रूरत नहीं है, आपको यहाँ पे हम सब कुछ समझा देंगे इस वीडियो के थ्रू, ठीक है, इस सेशन के थ्रू। तो देखो जब भी कार्ड आप देखोगे उसमें एक ताश की गड्डी में हमारे बावन पत्ते होते हैं। कितने कितने कार्ड होते हैं? 52 कार्ड्स होते हैं बेटा। एक ताश की गड्डी में हमारे 52 कार्ड्स होते हैं, बावन पत्ते होते हैं। अब बावन पत्तों को अगर बावन पत्तों को पहले सबसे पहले आपके चार ग्रुप में बांटा गया है, चार ग्रुप में बांटा गया है, जैसे कि आप ये यहाँ पे ऊपर दिख रहे हैं। ये हमारा क्या है, स्पेड, इसको हम स्पेड कार्ड बोलते हैं, इसे हम क्लब कार्ड कहते हैं, इसे क्लब कहते हैं, और इसको हम डायमंड कहते हैं, और इसे हम हार्ट कहते हैं। इसे हम हार्ट शेप का कार्ड कहते हैं, इसे डायमंड कहते हैं, इसे क्लब कहते हैं, और इसे स्पेड कार्ड कहते हैं, ठीक है। अगर हिंदी में कुछ जानना है तो हिंदी में इसको हुकुम कहते हैं, चिड़ी कहते हैं, ईंट कहते हैं और पान का पत्ता कहते हैं, ठीक है, पान कहते हैं। तो ये हिंदी में हो गया नाम, इंग्लिश में आपको याद रखना है क्योंकि आपका क्वेश्चन इंग्लिश में ही आएगा, इंग्लिश में हम पढ़ रहे हैं। तो स्पेड, क्लब, डायमंड और हार्ट, चार ग्रुप में बट जाते हैं ये पत्ते, है ना। कितने ग्रुप में? हमारे चार ग्रुप में। कौन कौन से ग्रुप हैं ये? एक तो स्पेड कार्ड, एक हमारा क्लब, एक हमारा हार्ट और एक हमारा डायमंड।
ठीक है बच्चों, तो ये हमारे चार ग्रुप में बट जाते हैं ये पत्ते। अब ये चार ग्रुप में प्रत्येक ग्रुप के अंदर तेरह तेरह पत्ते होते हैं। कितने पत्ते होते हैं बेटा? थर्टीन थर्टीन कार्ड होते हैं प्रत्येक ग्रुप के अंदर। यानी थर्टीन कार्ड आपके हर्ट के होते हैं, थर्टीन कार्ड आपके डायमंड के होते हैं, थर्टीन कार्ड आपके क्लब के होते हैं, थर्टीन कार्ड आपके स्पेड के होते हैं। ठीक है, थर्टीन थर्टीन कार्ड होते हैं। अगर हम ब्लैक कार्ड की बात करें तो ब्लैक कार्ड हमारे पास ट्वेंटी सिक्स होते हैं। रेड कार्ड की बात करें तो रेड कार्ड भी हमारे पास ट्वेंटी सिक्स होते हैं। ठीक है, ये भी एक कॉम्बिनेशन याद रखना है। तो ब्लैक कार्ड्स कितने हैं? ट्वेंटी सिक्स। रेड कार्ड कितने हैं? ट्वेंटी सिक्स। ठीक है, रेड कार्ड भी ट्वेंटी सिक्स, ब्लैक कार्ड भी ट्वेंटी सिक्स। अब इन कार्ड्स के नंबर की अगर बात करें, अगर आपने देखा होगा, देखो यहाँ पे ध्यान दो तो सारे पत्ते ऐसे बिखरे हुए हैं, लेकिन इस बिखरे हुए पत्तों में कहीं पे आपको नंबर दिख रहे होंगे, कहीं पे लेटर दिख रहे हैं, कहीं पे नंबर है, कहीं पे लेटर है। तो that means कि जो कार्ड होते हैं वो कुछ इस प्रकार होते हैं, देखो, जिसमें चार तो लेटर होते हैं, ए, जे, क्यू और के। बाकी के न्यूमेरिक होते हैं दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ और दस। दो से लेके दस तक हमारे कैसे होते हैं? न्यूमेरिकल कार्ड होते हैं, न्यूमेरिक लिखा होता है जिन पे, और बाकी के चार कार्ड हमारे कैसे होते हैं जिन पे अल्फाबेट लिखा होता है, ए जे क्यू के। अब ए जे क्यू के होता क्या है? ए जे क्यू के को हम क्या कहते हैं? ए मतलब एस कार्ड, जे मतलब जैक, क्यू मतलब क्वीन और के मतलब किंग। ठीक है, आगे देख के बता लो, बता देता हूं। ए मतलब एस, ए क्या है हमारे पास यहाँ पे? एस कार्ड, और जे क्या है हमारे पास? जैक। ठीक है, के क्या है, क्यू क्या है हमारे पास? क्वीन मतलब कि रानी। ठीक है, के क्या है हमारे पास? किंग मतलब कि बादशाह। किंग हो गया बादशाह, ये हो गई रानी, जे मतलब गुलाम होता है। ठीक है, और एस मतलब हमारा इक्का होता है, इसे हम इक्का कहते हैं, वो हमारा एस होता है। ए लेटर से, जे लेटर से, के जे लेटर से हमारा जैक होता है, क्यू होता है, किंग होता है। अब यहाँ पे अगर आप गौर से देखोगे, ठीक है, तो ए में देखो ए दिख रहा है, लेकिन कोई भी यहाँ पे चेहरा नहीं है। देखो यहाँ चेहरे दिख रहे हैं कुछ कार्ड्स के ऊपर, ठीक है, मतलब गुलाम का एक चेहरा दिख रहा है, रानी का एक चेहरा दिख रहा है और किंग का भी एक चेहरा दिख रहा है। That means कि जरूर इनको कुछ ना कुछ अलग बोलते होंगे। तो हाँ बिल्कुल अलग बोलते हैं। तो ये जो हमारे कार्ड हैं, ये तीन कार्ड, ये तीनों कार्ड हमारे कैसे होते हैं? फेस कार्ड कहलाते हैं बेटा, फेस कार्ड कहलाते हैं, यानी कि चेहरे वाले पत्ते फेस कार्ड कहलाते हैं। अब देखोगे तो हमारे पास प्रत्येक पत्ते ठीक है, पीछे चलते हैं, वापस आ जाते हैं। प्रत्येक ग्रुप में हमारे पास कितने कार्ड हैं? तेरह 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 तेरह, सिमिलर, जैसा यहाँ है वैसा ही यहाँ, वैसा ही यहाँ, वैसा ही यहाँ, है ना। अब आपको नाम से भी पहचानना हो आना चाहिए कि हमारा हार्ट रेड होता है, डायमंड रेड होता है, ठीक है, और बाकी हमारा क्लब, क्लब हमारा कैसा होता है, ब्लैक होता है, और स्पेड, स्पेड भी हमारा ब्लैक होता है, ठीक है। नाम से भी अब आपको पहचान में आना चाहिए कि कौन सा रेड होता है, कौन सा ब्लैक होता है, और इनका डिस्ट्रीब्यूशन भी पता होना चाहिए कि ए जे क्यू के क्या होता है, और दो से लेके दस तक हमारे नंबर होते हैं बटे हुए। प्रत्येक ग्रुप में इसी तरीके से डिस्ट्रीब्यूशन है। अब बात करते हैं कि प्रत्येक थर्टीन कार्ड कैसे हैं, चार चार कार्ड हैं, मतलब ए भी हमारे चार होंगे, जे भी हमारे चार होंगे, क्यू भी हमारे चार होंगे, के भी हमारे चार होंगे, दो भी हमारे चार होंगे, तीन भी हमारे चार होंगे। चार मतलब चार पत्ते होंगे, फोर कार्ड्स होंगे, ठीक है, समझ में आ रही है ना बात। तो थर्टीन कार्ड है टोटल, और टोटल मतलब देखोगे थर्टीन यहाँ पे, थर्टीन यहाँ है, थर्टीन यहाँ है, थर्टीन यहाँ है, तो यहाँ भी ए होगा, जे ए होगा, यहाँ भी, यहाँ भी कोई ए होगा जो चिड़ी का ए होगा, यानी स्पेड का एक ए होगा, यहाँ पे भी एस कार्ड होगा क्लब का, यहाँ भी एक एस कार्ड होगा डायमंड का, यहाँ भी एक एस कार्ड होगा जो हार्ट का होगा। तो ए भी चार होंगे, जे भी चार होंगे, के भी चार होंगे, डायमंड भी चार होंगे। समझ रहे हो डिस्ट्रीब्यूशन, समझ आ रही है बात? तो इस डिस्ट्रीब्यूशन से ही हमारे क्वेश्चन बनेंगे, इसी डिस्ट्रीब्यूशन से लेकर हमारे क्वेश्चंस बनेंगे। तो देखो अब बात करते हैं क्वेश्चन की। पहले तो इतना समझ में आया कि नहीं ये बताओ, इतना सारा समझ में आया ना सब कुछ कि हमारा कैसे कार्ड्स, डेक ऑफ कार्ड्स का डिस्ट्रीब्यूशन है किया गया है, ठीक है। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं और अब हम कुछ क्वेश्चन डिस्कस करते हैं इसके ऊपर। अगर आपने समझ लिया है बहुत अच्छे से तो आप मेरे क्वेश्चंस का आंसर करोगे। तो प्रोबेबिलिटी ऑफ रेड कार्ड बताइए क्या होगी, प्रोबेबिलिटी ऑफ ब्लैक कार्ड बताइए क्या होगी, प्रोबेबिलिटी ऑफ फेस कार्ड बताइए क्या होगी, प्रोबेबिलिटी ऑफ एस कार्ड बताइए क्या होगी, ठीक है, बताइए। इन सब का आंसर करिए, इन सब का आप प्रोबेबिलिटी निकाल के दिखाइए और मुझे क्लियर करिए, बताइए। देखो मैंने अभी अभी रेड कार्ड का बताया था। पहले तो हम बात करते हैं टोटल कार्ड्स कितने थे हमारे पास, टोटल कार्ड कितने थे बेटा, टोटल कार्ड थे हमारे पास 52। कितने थे? 52। तो that means हमारा total outcome, total number of outcomes क्या हो गया? 52 हो गया, है ना। टोटल नंबर ऑफ आउटकम्स क्या हो गए? 52 हो गए। इतना तो क्लियर हो गया, है ना, इतना तो बात समझ आ गई होगी एकदम से। तो अब हमारे पास प्रोबेबिलिटी निकालनी है रेड कार्ड की, और रेड कार्ड कितने होते हैं मैंने अभी अभी बताया था। टोटल रेड कार्ड कितने होते हैं ताश की गड्डी में हमारे 26, और ब्लैक कार्ड कितने होते हैं 26, दोनों ही 26 26 है। तो फेवरेबल आउटकम क्या हो गए रेड कार्ड के लिए? 26। फेवरेबल आउटकम क्या हो गए रेड कार्ड के लिए? 26 हो गए। तो 26 अपॉन 52, ब्लैक कार्ड के लिए 26 अपॉन 52, ठीक है। अब क्या ये कट जाएंगे? बिल्कुल कट जाएंगे। टू छब्बीस से कम छब्बीस, छब्बीस दूनी बावन, ठीक है भाई, तेरह दूनी छब्बीस काट लो, या तो तेरह चौका बावन और फिर दो बार से दो से काट लो, उस तरीके से काट सकते हैं। छब्बीस दूनी बावन होते हैं, छब्बीस से एक बार कटा, दो बार कटा, सिमिलरली एक बार कटा, दो बार कटा, तो one upon two, one upon two इनकी प्रोबेबिलिटी आ गई। और आगे करो फेस कार्ड, फेस कार्ड मैंने अभी, अभी जस्ट यहाँ पे ही बताया था। फेस कार्ड कितने हैं? तीन कार्ड हैं, तीन हमारे फेस कार्ड हैं। जे के क्वीन, जे के क्वीन कितने हैं टोटल? तीन कार्ड। और प्रत्येक के कितने होते हैं? चार कार्ड होते हैं। प्रत्येक कितने होते हैं? चार कार्ड होते हैं, यानी कि सबके चार चार होते हैं, तो चार कार्ड कितने हो गए? बारह कार्ड। कितने हो गए बेटा? बारह कार्ड हो गए। तो बारह फेवरेबल आउटकम हो गए, कितने में से? 52 में से। काट देंगे, चार से काट दीजिए, चार तिया बारह, चार एकम चार, चार तिया बारह, ठीक है, चार एकम चार, चार तिया बारह, तो तीन बटा तेरह प्रोबेबिलिटी आ गई, एक बटा दो प्रोबेबिलिटी आ गई, एक बटे दो प्रोबेबिलिटी आ गई। एस कार्ड, एस कार्ड कितने हैं? चार कार्ड होते हैं, कितने में से? बावन में से। चार एकम चार, चार तेरह से कटेगा बावन, तो एक बटा तेरह, एक बटा तेरह हमारी प्रोबेबिलिटी आ गई इसकी, एक बटे तेरह हमारी इसकी भी प्रोबेबिलिटी आ गई, ठीक है, क्लियर है ना, समझ में आ गया। तो इसी तरीके से हमारे डेक ऑफ कार्ड से क्वेश्चन बनते हैं और इसी तरीके से आपको सॉल्व भी करने हैं, ठीक है। थोड़ा सा स्टेटमेंट और लैंग्वेज लिखेंगे, वो हम क्वेश्चन में डिस्कस कर लेंगे कैसे करना है। तो ये हमारे तीन महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट टॉपिक थे रिगार्डिंग आपके किसके, डेक ऑफ कार्ड्स के, और एक हमारा डाइस के, एक हमारा कॉइन के। अच्छा, कॉइन के मैंने डिस्कस नहीं किए थे क्वेश्चन, अब कॉइन से कॉइन एक दो क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं। चलो एक दो क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं कॉइन से। देखो कॉइन, टू कॉइन्स थ्रोन, अगर दो कॉइन फेंके जाएं हमारे पास तो क्या आउटकम बनते हैं बेटा? चार बनते ना, है ना, चार बनते। देखो हाथ चलते रहना चाहिए, चाहे बोलो या मत बोलो, या काम करो या मत करो, हाथ एकदम चलते रहने चाहिए, हाथ का संतुलन और दिमाग का संतुलन बिल्कुल अलग अलग है, ठीक है। हाथ हमारे चलेंगे हमारे दिमाग के अनुसार, जुबान चलेगी हमारे दिमाग के अनुसार, ठीक है। वो अलग काम करेगा, ये अलग काम करेगा, दोनों इंडिविजुअल काम करेंगे, हाथ नहीं रोकना है बोलते टाइम भी, ठीक है। मैं बोल कुछ और रहा हूँ, लिख कुछ और रहा हूँ, ऐसे ही आपको समझना है और ऐसे ही करना है। टू कॉइन्स के थ्रोन करेंगे तो हमारे पास जो आउटकम निकल के आएंगे, आउटकम क्या निकल के आए, आउटकम निकल के आए बेटा हमारे पास कितने, चार। टोटल आउटकम ये क्या है हमारे, total number of outcomes. Total number of outcomes कितने हो गए, चार हो गए। अब मुझे प्रोबेबिलिटी निकाल के बताइए, पहला डिस्कस करते हैं point, at least probability of probability of at least one head, कम से कम एक हेड आने की प्रोबेबिलिटी बताइए। एटलीस्ट टू हेड, दो हेड आने की प्रोबेबिलिटी बताइए बेटा, ठीक है। Probability of at least no head या फिर probability of not head, not head आने की प्रोबेबिलिटी बताइए, ठीक है। कोई भी हेड ना आए ऐसी प्रोबेबिलिटी। देखो एटलीस्ट वन हेड आने की प्रोबेबिलिटी अब अगर हम निकालें तो यहाँ पे कहाँ कहाँ पे हेड आ रहा है बताओ, एक दो तीन, तीन जगह हेड आ रहा है, that means favourable outcome क्या हो गए, तीन हो गए, तीन हमारे क्या हो गए, फेवरेबल आउटकम। टोटल आउटकम कितने हमने अभी बताया था, फोर है, चार है, तो प्रोबेबिलिटी क्या हो गई, तीन बटे चार। At least two head, two head आने हमारे पास टू हेड कहाँ पे आ रहे हैं, सिर्फ एक ही जगह आ रहे हैं, तो वन अपॉन फोर हो गई प्रोबेबिलिटी। भाई एक हो गया फेवरेबल आउटकम, टोटल आउटकम कितने, चार, ठीक है। अब ये not head, head ना आए, कोई भी हेड ना आए, यहाँ भी हेड आ रहा है, यहाँ भी आ रहा है, यहाँ भी आ रहा है, सिर्फ एक ही जगह है जहाँ पे हेड नहीं आ रहा है, that means favourable outcome कितने हो गए, वन हो गए, तो वन अपॉन फोर हमारी प्रोबेबिलिटी हो गई, ठीक है। समझ में आ गया। कॉइन से, डाइस से, हमने डेक ऑफ कार्ड से, तीनों से क्वेश्चन डिस्कस कर लिए और इन्हीं क्वेश्चनों को डेफिनेटली आप देखोगे अपनी बुक्स की एग्जाम में, ठीक है, बुक्स में कहीं पे भी आपको ये क्वेश्चन मिल सकते हैं कराने के लिए, ठीक है। चलिए फिर ख़त्म करते हैं इस इंट्रोडक्शन को और शुरू करते हैं एक्सरसाइज। एक्सरसाइज शुरू करते हैं, क्वेश्चन शुरू करते हैं। Thanks इस वीडियो में बने रहने के लिए और इस सेशन में बने रहने के लिए। देखना बिल्कुल ना भूलें invictaa पे सारे के सारे आपके इंट्रोडक्शन वीडियो, जितने भी चैप्टर हैं सभी के इंट्रोडक्शन वीडियो जरूर देखें, जिससे कि आपका बेस बहुत ही बहुत ही बहुत ही मजबूत होगा। Thank you.